Hi guys, this side CMA Vipul Shah. आज अपन देखने जा रहे हैं कि एग्जैक्टली PAN Card होता क्या है, उसका यूज क्या है, ये किसके लिए मैंडेटरी है, नहीं लिया तो क्या होगा, कहाँ पे यूज करना है। तो आपके जो भी क्वेश्चंस है वो अपन पूरे सेशन में कवर करेंगे। मेरे को पता है कि you know what is PAN card, क्योंकि आप now PAN card is a common document, but उसका एग्जैक्टली यूज क्या है, इनकम टैक्स में उसका पर्पस क्या है, वो सब मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो इसके पहले अगर मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है, ताकि जब भी ऐसे वीडियोस आएंगे मैं आपके पास वो आराम से आ जाएंगे। आइए तो आगे बढ़ते हैं। बेसिकली PAN Card की जरूरत क्या है, चलो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। सी, आप लोग टू व्हीलर यूज करते हैं ना, टू व्हीलर सबका एक रहता है, उसको आइडेंटिफाई करने के लिए अलग-अलग नंबर होता है। वैसे ही मेरा नाम विपुल शाह है, विपुल जैसे जैसे इंडिया में पचास लोग रहेंगे तो गवर्नमेंट को कैसे पता चलेगा कि कौन सा विपुल शाह कौन सा है। तो ये गवर्नमेंट का एक सिस्टम है जिससे हर एक आदमी को आइडेंटिफाई किया जाता है, because there will be fifty people having same name. तो गवर्नमेंट को कैसे पता चले कि यही वो विपुल शाह है? कंफ्यूजन होगा कि नहीं? बस जैसे टू व्हीलर के नंबर्स अलग-अलग होते हैं, गाड़ी सेम होती है, वैसे ही आपको PAN Card के थ्रू आइडेंटिफाई किया जाता है। So basically it's identification number. तो इनकम टैक्स आपको PAN Card से जानती है। तो जब भी आप उनके साथ कम्युनिकेशन करते हो या वो आपके साथ कम्युनिकेशन करते हैं, PAN Card is mandatory, ये ध्यान में रखना। चलिए तो इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले चीज PAN Card लेना कैसे है, ये मैंने वेबसाइट का नाम दिया है W W dot online services dot N S D L dot com dot PAN. तो यहाँ पे इस वेबसाइट जाके आपको क्लिक करना है। फिर आपका एप्लीकेशन टाइप सिलेक्ट करो, आप कौन से कैटेगरी के हो, मतलब एज आपको पार्टनरशिप फर्म PAN Card चाहिए, ट्रस्ट का चाहिए, इंडिविजुअल का चाहिए, कंपनी का चाहिए, एच एफ का चाहिए, वो आपको सिलेक्ट करना है। टर्म्स एंड कंडीशन को एंटर करना है, बाकी डिटेल्स फिल करना है, एंड फिर आप PAN Card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मतलब आधार नंबर लगता है। तो ये जस्ट बेसिक जानकारी है, एक बार आप अप्लाई करने के तो आपको पूरी जानकारी डिटेल में मिल जाएगी। तो ये प्रोसेस आपको क्या करना है, PAN Card के लिए अप्लाई करना है। ओके, नाउ अभी क्या क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं, अब इस पे ध्यान दो कि इसे क्या क्या डॉक्यूमेंट अपने को लगते हैं PAN Card के लिए। आपका आधार कार्ड लगता है, वोटर आईडी लगता है या पासपोर्ट, इन तीनों में से एक डॉक्यूमेंट होना जरूरी है। बट अब now days Aadhaar is mandatory, तो आधार कार्ड जब तक नहीं आप PAN Card के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। तो Aadhaar card is main document, ठीक है। बट पासपोर्ट, जैसे कोई बाहर के लोग हैं तो उनके लिए पासपोर्ट भी लिया जाता है क्योंकि उनके पास आधार कार्ड नहीं रहेगा। सो ये रूल्स थोड़े चेंज होते हैं, बट इन जनरल आप ध्यान रखना ये तीन डॉक्यूमेंट्स बहुत जरूरी है।
अब ये यूज कहाँ पे होता है sir PAN card? PAN card use होता है, मैंने दिया है डायरेक्ट टैक्स पे करते समय। जब भी आप टैक्स पे करते हैं तो आपको pan card नंबर देना पड़ता है। आप कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो वहां पे पैन नंबर जरूरी है। आपको जीएसटी का नंबर लेना है, पैन नंबर जरूरी है। देन आपको प्रॉपर्टी लेना है, पैन नंबर जरूरी है। आपको बैंक अकाउंट खोलना है, पैन नंबर जरूरी है। बैंक में से लोन लेना है, शेयर्स में इन्वेस्ट करना है, म्यूचुअल फंड लेना है, पचास हजार से ज्यादा गोल्ड कैश बैंक में डिपॉजिट करना है, तो हर एक ट्रांजैक्शन के लिए pan card जरूरी है। गवर्नमेंट जानना चाहती है कि ये पैसा तुमने कहाँ से लाया है, तो आपको पकड़ने का सबसे आसान तरीका है इज योर PAN card. जैसे अभी टू थाउजेंड के नोट बंद हुए हैं, तो जब भी आप टू थाउजेंड रुपीज के नोट बैंक में डिपॉजिट करते हो, बैंक हर एक नोट की डिटेल लिख के लेती है, आपका आधार कार्ड pan card लिख के लेती है रेफरेंस के लिए, तो ये हर एक जगह पे यूज होता ही है। ना कौन से कौन से फॉर्म में आपको अप्लाई करना है? बेसिकली दो फॉर्म नंबर है। वन इज फोर्टी नाइन ए, ये इंडियन इंडिविजुअल के लिए है या इंडियन एंटिटी के लिए। कोई बाहर से बंदा आता है तो उसके लिए फोर्टी नाइन डबल ए, तो फॉरेनर के लिए forty nine double A and बाकी सबके लिए forty nine A PAN card number है। तो इसका खर्चा कितना होता है? अभी देखो ये ऑफिशियल खर्चा है। अगर इंडियन एड्रेस है आपका तो नाइन्टी थ्री रुपीज है excluding GST, and for foreign communication address is eight sixty four rupees plus GST. But ये तो गवर्नमेंट के चार्जेस है, कंसल्टेंट उनके अलग अलग चार्जेस लगाते हैं। कोई थ्री हंड्रेड लेता है, कोई फाइव हंड्रेड लेता है, कोई थाउजेंड रुपीज लेता है। सो ये कंसल्टेंट के एक्स्ट्रा चार्जेस होते हैं, वो सब मिला के लेते हैं। So let's say we are charging five hundred rupees for PAN card, तो इसमें सब इंक्लूड रहता है, है ना, क्योंकि आपका डॉक्यूमेंट इंफॉर्मेशन देना, वो आप एक्सेप्ट होता है नहीं होता है, उसको रिव्यू करना, कुछ गलत हो गया तो रेक्टिफाई करना, ये सभी चीजें करने का खर्चा रहता है। तो ये बेसिक कॉस्ट है अगर आप डायरेक्ट अप्लाई करते हैं तो। बट डायरेक्ट अप्लाई करना इतना आसान नहीं है। So you have to go through consultant, so they will add their two hundred five hundred rupees depending upon their firm size. अभी pan card यूज कहाँ कहाँ पे होता है सर? मैंने यहाँ पे दिया है सेक्शन 139 ऑफ इनकम टैक्स में दिया है कि पहला, आप जब टैक्स पे करते हैं तो आपको pan card देना जरूरी है, करेक्ट ना। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को पता चलना चाहिए आपका स्टेटस क्या है। आप इंडिविजुअल हो तो स्लैब अप्लाई होगा, कंपनी है तो फ्लैट थर्टी परसेंट होगा। सेकेंड, अगर आपका टर्नओवर, आपने नया बिजनेस स्टार्ट किया, आपको लगता है कि पांच लाख के ऊपर आपका टर्नओवर जाएगा तो pan card होना जरूरी है। तीसरा, इंपोर्टर एंड एक्सपोर्टर, अगर आपको इंपोर्ट एक्सपोर्ट बिजनेस स्टार्ट करना है pan card जरूरी है। देन जितने भी चैरिटेबल ट्रस्ट है, पॉलिटिकल पार्टीज है, करेक्ट ना, जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है उनके लिए भी pan card क्या है, कंपलसरी है। देन बाकी जो एंटिटीज है, सी बेसिकली आपको रिटर्न फाइल करना पड़ता है तो pan card जरूरी है। सो, ये pan card के थेरोटिकल पर्पज है, मतलब रिक्वायरमेंट है। जनरली तो आपके पास भी pan card रहेगा, तो आपने जो आप pan card लिया है, even though you are not part of this, आप बोलेंगे मैं तो स्टूडेंट हूँ सर, मेरे पास भी pan card है, वो आपने वॉलेंटरली अप्लाई किया है, because PAN card is like a normal document. ये इनकम टैक्स का तो स्पेशल डॉक्यूमेंट है, but nowadays you need PAN card everywhere.
So other than income tax also in various transaction need PAN card है। तो आपके पास जो है वो वॉलेंट्री है, ये कंपलसरी रिक्वायरमेंट है। प्लस जो अभी मैंने कहा था बैंक में पैसा डिपॉजिट करना है पचास हजार के ऊपर, जीएसटी नंबर लेना है, तो हर एक जगह पे PAN card लगता है, बैंक से लोन लेना है, जरूरी है। सर PAN card नहीं रहेगा तो क्या होगा? सी अगर PAN card नहीं रहेगा तो जो नॉर्मल रेट है, जैसे आपने कॉन्सेप्ट पढ़ा रहेगा टीडीएस, अगर नहीं पढ़ा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इतना लर्न करना कि PAN card नहीं रहेगा तो ट्वेंटी परसेंट टैक्स कट होता है। और जो एक्चुअल रेट है, जैसे लॉटरी इनकम पे थर्टी परसेंट टैक्स है, सो थर्टी परसेंट और twenty percent whichever is higher, so thirty percent cut होगा। सो आपको जो इनकम मिल रहा है उस पर PAN card अगर नहीं रहेगा तो उस पर टीडीएस कट होता है। तो जो नॉर्मल रेट है या फिर ट्वेंटी, विच एवर इज हायर, तो इतना लर्न करना आप कि PAN card नहीं रहेगा तो हायर रेट से आपका टैक्स कट होगा। हायर रेट वेरी होता है। उसके बाद PAN card नहीं रहेगा तो आप कार नहीं ले पाओगे, क्योंकि आप कार रजिस्ट्रेशन करने के लिए PAN card मैंडेटरी है। आप लोन नहीं ले पाओगे, एजुकेशन लोन या कोई भी हो, प्रॉपर्टी रजिस्टर नहीं कर पा पाओगे, shares mutual fund demat account नहीं खोल पाओगे, करेक्ट ना। तो PAN card नहीं रहेगा तो आप हैंडीकैप भी हो जाओगे। So now it has become mandatory document, correct ना। सो एंड अभी नोट जो रूल्स चेंज हुए उसमें PAN card and Aadhaar card क्या है, इंटरचेंजेबल है। रिटर्न फाइल करने के लिए आपके पास आधार कार्ड रहेगा तो भी आप रिटर्न फाइल कर सकते हैं। अच्छा, अभी PAN card के जो नंबर्स होते हैं ना, it's a ten digit number. आपने देखा रहेगा, आपके पास रहेगा तो चेक करना, PAN card is a ten digit number. तो उसमें जो फर्स्ट थ्री कैरेक्टर होते हैं है ना, ये अल्फाबेट्स होते हैं ए टू जेड, अपने को उसमें जानकारी लेने की जरूरत नहीं है। जो फोर्थ कैरेक्टर है वो डिफाइन करता है कि आप किस प्रकार के टैक्स पेयर हो। यस, अगर आपका चेक करना, आपका फोर्थ कैरेक्टर पी रहेगा, पी रहेगा मतलब आप इंडिविजुअल हो, एज अ नेचुरल पर्सन आप टैक्स दे रहे हो। अगर एफ रहेगा तो पार्टनरशिप फर्म होगा, सी रहेगा तो कंपनी रहेगा, टी रहेगा तो ट्रस्ट रहेगा। तो जो फोर्थ कैरेक्टर है जो मैंने यहाँ पे दिया है वो डिफाइन करता है कि आप किस प्रकार के टैक्स पेयर हो। सो आप चेक करना, आपके पास PAN card है तो नीचे कमेंट में टाइप करके भेज देना कि आपके PAN card का फोर्थ कैरेक्टर कौन सा है एंड व्हाट इट सिग्निफाइज। पी है तो इंडिविजुअल, एफ है तो पार्टनरशिप फर्म, टी है तो ट्रस्ट, एच है तो एच ओ एफ, ए है तो A O P B Y, C है तो कंपनी, ठीक है। उसके बाद जो फिफ्थ कैरेक्टर है वो, जैसे अभी बात कर रहा हूँ इंडिविजुअल की, अगर आपका नाम राजेश खन्ना है तो आपके सरनेम का फर्स्ट कैरेक्टर रहता है, आपके सरनेम का फर्स्ट कैरेक्टर रहता है। सो मेरा नाम है विपुल शाह, तो मेरा एस करके रहेगा, शाह इज माय सरनेम। तो आप चेक करना fifth character is your surname का पहला अक्षर। देन जो सिक्स टू नाइन कैरेक्टर होता है, ये एक सीक्वेंस नंबर रहता है and last character is alpha alphabet check digit. So अपने को इस पे जाने की जरूरत नहीं है, आप फोकस करो कौन सा character, fourth and fifth. As a student अपने को इतना ही समझना है।
क्यों वो फोर्थ एंड फिफ्थ क्या रहता है, क्योंकि pan card तो अपन हर बार यूज करते हैं, ठीक है ना। तो pan card भरते समय आपको बहुत ध्यान से भरना है। जैसे for example South Indian people, काफी बार उनको सरनेम यूज नहीं करते, वो वो गांव का नाम और उनका नाम यूज करते हैं। तो जब भी ऐसे क्लाइंट आपके पास आते हैं, you have to be very very careful while filing the application, ठीक है। तो ये था पूरा pan card के बारे में जानकारी। I hope you like this video. अगर आप और ऐसे अपडेट चाहते हो तो मेरे चैनल को लाइक करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है, and if you want any information comment box में टाइप करो, जल्दी आपके लिए वो भी लेके आऊंगा। Thank you so much.